omshanti. सत्रह नवंबर की श्रीवदान में आप सबका स्वागत है। बुद्धि को डायरेक्शन देना और बुद्धि को सही दिशा में लगाना और करना कैसे है, ये भी हम समझेंगे और बुद्धि चलती कैसे है, इसको भी हम आज समझेंगे बहुत गहराई से। तो परमात्मा कहते हैं, बुद्धि को डायरेक्शन प्रमाण श्रेष्ठ स्थिति में स्थित करने वाले मास्टर सर्वशक्तिवान भवा। या तो बुद्धि वो चीज़ देखती है जो कि हम उसको घड़ी घड़ी याद दिलाते हैं, क्योंकि वो एक विजुअलाइजेशन या एक अपने सामने चित्र बनाने की शक्ति रखती है बुद्धि। तो परमात्मा कहते हैं कि कई बच्चे जब योग में बैठते हैं, मतलब कि परमात्मा को याद करने याद करने के लिए बैठते हैं, तो आत्मा अभिमानी होने के बदले सेवा याद आती है। जैसे हम परमात्मा को याद करने के लिए बैठे हैं तो हमने ये तो brahmakumaris के हिसाब से सेवा याद आई कि आज मुझे यहाँ पे जाना है, वहाँ पे जाना है, ये करना है, उसको मिलना है, उसको कोर्स कराना है। लेकिन जब हम गृहस्थी वाले जब बैठते हैं परमात्मा को याद करने के लिए, तो हम अच्छा आज बच्चे को ये बताना था, आज उसको ये करना था, आज ये खाना पकाना था, आज वो काम करना था, तो उस समय हम आत्माभिमानी नहीं होते हैं, उस समय हम देह की बातें याद कर रहे हैं, तो इसका मतलब हम देह अभिमानी बन गए। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि लास्ट समय मतलब कि शरीर छोड़ते समय या जो कलयुग का अंत का समय है, जो कि कुछ वर्ष रह गए हैं, अगर अशरीरी बनने के बजाय सेवा का भी संकल्प चला, अब सेवा कुछ भी हो सकती है, घर की सेवा हो सकती है, घर का काम हो सकता है, सेंटर का काम वो भी एक सेवा है, चला तो सेकंड में पेपर में फेल हो जाएँगे। उस समय सिवाय बाप के निराकारी मतलब कि बिंदु प्रकाश, ब्रह्मा बाबा भी नहीं याद आने, निराकारी परमपिता परमात्मा और स्वयं को निराकारी समझ करके याद करना। अपना शरीर, शरीर याद आया तो शरीर के संबंध, शरीर की चीज़ें, शरीर की वस्तुएं, धन संपत्ति, प्रॉपर्टी, सब कुछ याद आ जाएगा। निर्विकारी, काम क्रोध लोभ अहंकार बिना, निरहंकारी और कुछ याद ना हो, अहंकार भी नहीं। सेवा में फिर भी साकार में आ जाएँगे। सेवा में हम क्या होते हैं, साकार में हम होते हैं, फिजिकल बॉडी में हम आ जाएँगे। इसलिए यह अभ्यास करो कि जिस समय जिस स्थिति में स्थित होना चाहें, स्थिति हो जाए तब कहेंगे मास्टर सर्वशक्तिमान। मतलब कि हम meditation करने के लिए बैठ रहे हैं, बाबा को याद कर रहे हैं, तो उस समय चीज़ें याद आ रही हैं, काम याद आ रहा है, लोग याद आ रहे हैं, व्यक्ति याद आते हैं, इसका मतलब हम सर्वशक्तिमान नहीं है। हमारी बुद्धि में बाकी चीज़ों के चित्र बनते जा रहे हैं। जिन चीज़ों के चित्र बनेंगे, अगर आप ऑब्जर्व करेंगे meditation में, जो जो चित्रों के चीज़ों के चित्र बन रहे हैं या व्यक्तियों के चित्र बन रहे हैं, उनके साथ में हमारा लगाव है। ये फर्स्ट हमारा सबसे पहले पहचानने की तरीका है, या पहचाने कि हमारा योग जो है चीज़ों से लग रहा है, व्यक्तियों से लग रहा है। उनके अगर चित्र बनते जाएंगे आपकी शक्ल में, या वो सिचुएशंस आती जाएंगी, वो इंस्टेंसेस अगर दोहराते जाएंगे, इसका मतलब आपका लोगों के साथ में लगाव है, उनके साथ हिसाब किताब अभी भी है। तो अगर हमारा लोगों के साथ में हिसाब किताब कम करना है तो परमात्मा के साथ में बार बार अपने आप को यू टर्न लेना, उस बात को बुद्धि में जो आ रही है जिसका चित्र बन रहा है, अपने को समझाना कि नहीं ये चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं है, बाबा को याद करो।
meditation करते हुए अपने आप से बात करनी है सारी चीज़ें। तो कंट्रोलिंग और रूलिंग पावर वाले, तब कहेंगे मास्टर सर्वशक्तिमान कंट्रोलिंग, कंट्रोल क्या किया, अपने थॉट्स को कंट्रोल किया, एंड रूलिंग पावर वाले मतलब रूल कर रहे हैं अपने मन और बुद्धि, स्पेशली आज बुद्धि की बात करिए तो बुद्धि को कंट्रोल कर रहे हैं। ये प्रैक्टिस करना meditation बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कभी कभी हम क्या करते हैं meditation में हम परमात्मा को याद करते हैं, बोलते हैं मेरे बच्चे का ये कर दो, मेरे बहन का ये कर दो, मेरे भाई का ये कर दो, मेरे पति का ये कर दो। परमात्मा कहते हैं ये देह अभिमान है, ये भक्ति मार्ग है, भक्ति मार्ग नहीं ज्ञान मार्ग में चलना है। तो देह अभिमान आ गया। आत्माभिमान मतलब क्या, मेरा कोई नहीं, सिर्फ परमपिता परमात्मा। उस समय अपना शरीर भूल गए, शरीर के संबंध भूल गए, फ्यूचर की इच्छाएं भूल गए, पास्ट में क्या गलत हुआ उसको भूल गए, किसने क्या बोल दिया भूल गए, और प्रेजेंट में उस समय परमात्मा को याद करना। तो ये सब कुछ हम प्रैक्टिस करते हैं brahmakumaris में, और गहराई से समझना चाहते हैं अगर आप इसको, तो brahmakumaris सेंटर पर जाकर विजिट करिए। omshanti इसके साथ।